हाय एवरीवन, मैं खुशबू स्वागत करती हूँ आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही जल्दी और क्विक बनने वाली पाव भाजी, जिसके लिए मैंने ली है शिमला मिर्ची, प्याज, आलू, Beetroot, मटर, एक टमाटर, गोभी, गाजर और जिंजर गार्लिक और हरी मिर्ची। आप अपने अकॉर्डिंग सब्जियां और ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो हम इसे आज कुकर में बनाएंगे, जिसके लिए मैंने आलू को चॉप किया है क्योंकि आलू को पकने में ज़्यादा टाइम लगता है, बाकी सब्जियां तुरंत बन पक जाती हैं। तो बाकी सब्जियों को हम मोटा मोटा रखेंगे, जिसमें ये गोभी, Beetroot, गोभी और शिमला मिर्ची और गाजर, तो इसको हम डाल देंगे और सिर्फ एक सीटी लेंगे। हल्दी नमक डाल देंगे। और डिनर में मुझे तो पाव भाजी बहुत पसंद है क्योंकि इस तरह से बहुत जल्दी बन जाती है और गरम-गरम भी होती है। और इस तरह से अब हम मटर को अलग से बॉईल कर लेंगे। फ्रोज़न मटर ली है मैंने, हल्दी नमक डाल के उसमें पकाएंगे। इस कुकर में तो ज़्यादा पक जाएगी, तो एक विसिल ले ली है। और मसाले के लिए प्रिपरेशन की है, जिसमें मैंने चॉपर में जिंजर गार्लिक, Onion, हरी मिर्ची को क्रश कर लिया है, टमाटर को भी और Beetroot को भी इस तरह से क्रश कर लिया है अच्छे से, जिससे यह कलर देगा। और अब हम मटर को अच्छे से स्ट्रेन कर लेंगे और अलग रख देंगे। और इधर हमारी सब्जियां लगभग हो गई हैं, एक सीटी आ गई है। तो अब हम तेल ले लेंगे, कुकर ठंडा हो रहा है तब तक हम मसाला बना के रेडी कर लेंगे, फिर सब्जियां चेक करेंगे।
तो इधर हमने Oil गर्म होने के लिए रख दिया है। Oil में हम डालेंगे राई जीरा। राई जीरा तड़कने के तुरंत बाद हम डाल देंगे हमारा जिंजर गार्लिक Onion का पेस्ट। आप प्याज को बारीक कट भी कर सकते हैं या मिक्सर में भी चॉप कर सकते हैं एकदम बारीक। Oil मैंने कम ही रखा है, मैं बाद में थोड़ा सा Butter ऐड करूंगी। सो इस तरह से पाव भाजी बनाने से आपको ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी, जो तवे पे एकदम मैश करना पड़ता है वो नहीं करना पड़ेगा। सो ये हमने हमारे प्याज अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इस अब हम सब्जियां चेक कर लेंगे हमारी, जो कि अच्छे से पक गई है और ना ही ओवर कुक हुई है बहुत ज़्यादा। सो ये पानी जो हम स्टॉक बचेगा इसको बाद में आ, हमारी सब्जी में ऐड कर लेंगे और छान के अच्छे से मैशर की हेल्प से मैश कर लेंगे। आपके पास मैशर हो तो मैश कर ले, या छन्नी में भी आप इसको बारीक छान सकते हैं, या फिर मेरे पास तो मैशर नहीं था तो मैं इस तरह से ग्लास से इसको अच्छे से मैश कर लूँगी।
तो ये वेजिटेबल स्टॉक है, इससे सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, इसको आपको फेंकना नहीं है। अब मैशर ये ग्लास की हेल्प से अच्छे से एकदम सब्जी को एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेना है, जिससे चंक्स नहीं आएंगे मुंह में। आप मटर को भी इसमें मैश कर सकते हैं जैसे मार्केट में करते हैं, या ऊपर से जिन्हें पसंद है थोड़े मटर दिखना चाहिए तो ऊपर से डाल दें। तो हमारे प्याज अब अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें मसाला ऐड कर देंगे। ये पाव भाजी मसाला है जो कि सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा बाजार जैसा कर देता है स्ट्रीट स्टाइल में, तो ये ज़रूर डालें। अगर नहीं है तो आप घर के रूटीन वाले मसाले जो भी मैंने ऐड किए हैं, Dhana powder, Haldi, namak, मिर्ची और आमचूर पाउडर, ये सब भी डाल सकते हैं। तो अब हम हमारी प्यूरी डाल देंगे टमाटर की।
आप तेज़ मसालेदार पाव भाजी खाना चाहते हैं तो आप टमाटर प्याज का पेस्ट और ज़्यादा ले सकते हैं। और मैंने ये Beetroot साथ में डाला है जिससे कि सब्जी का कलर एकदम बहुत अच्छा आएगा। आपको कोई कलर या कश्मीरी लाल मिर्ची बहुत ज़्यादा अमाउंट में डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Beetroot टमाटर के साथ बहुत अच्छे से पक भी जाएगा और एकदम बहुत अच्छा कलर देगा हमारी सब्जी को। सो, अब हम इसको साथ साथ मैश भी कर लेंगे। तो हमारे Beetroot और जो मसाला है वो अच्छे से कुक हो गया है। Beetroot का कोई स्पेशल टेस्ट नहीं आता है पाव भाजी में कि टेस्ट बिगड़ेगा। अब हमारी हम प्यूरी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी बॉईल डाल दें जो हमारा बचा हुआ था ये स्टॉक वाला, वो डाल के हम अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। और पानी आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लें, क्योंकि जब हम घर में बनाते हैं तो एकदम पेट भर के खाते हैं दबा दबा के, सो यह लास्ट में गाढ़ी पड़ जाती है या फिर खाने वाले थोड़ी पतली पतली मांगते हैं, तो घर में बनाएं तो थोड़ा पतला ही रखें इसे। तो पानी की कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के बाद हम इसको सिम पे अच्छे से सिम गैस पे कुक होने देंगे। इसके बाद हम ऐड कर देंगे हमारे मटर जो कि हमने बॉईल करके रखे थे, और आप चाहें तो इन्हें मैश भी कर सकते हैं, ऐसे भी रख सकते हैं। और डाल देंगे थोड़ा सा Butter और अच्छे से हम इसको कुक होने देंगे। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये पाव भाजी बनाने का तरीका कैसा लगा, आप किस तरह से पाव भाजी बनाते हैं। तो हमारी अब ये सब्जी थोड़ी देर में पक के रेडी हो गई है, एकदम अच्छे से बॉईल आ गया है, एकदम कंसिस्टेंसी भी अच्छी हो गई है। जैसे जैसे ये ठंडी होती जाती है और भी थिक होती जाती है। और अब हम इसमें धनिया डाल देंगे। और मेरे पास पाव तो यहाँ पे है नहीं, मैं जिस लोकेशन पे हूँ यहाँ पे आउट ऑफ इंडिया हूँ मैं अभी। तो अब हम ये जो Bread है हमारी इसको अच्छे से सेक लेंगे घी में और उसी के साथ सर्व करेंगे। अब हम प्लेटिंग की तैयारी कर लेंगे। तो मैंने ये नमकीन और प्याज कट कर लिए थे और देखिए हमारी कितनी प्यारी कंसिस्टेंसी और कलर आया है। तो आपको अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कीजिएगा ताकि आप इसी तरह अच्छी अच्छी वीडियो देख सके। अब हम इसको सेव प्याज से अच्छे से गार्निश कर लेंगे। और पाव भाजी बहुत अलग अलग तरीके से बनाई जाती है, चाहे आप प्योर आलू से बना सकते हैं या दूसरी सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं। तो आप जिस तरह से चाहें उस तरह से सब्जी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा pav bhaji masala, Butter और नींबू डाल के इसे सर्व करेंगे।
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the
तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट और वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you for watching. Bye bye, have a good day.